हाँ जी, तो लास्ट वीडियो में हम बात कर रहे थे लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी की, जिसमें मैंने बताया था कि जो स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रेट होता है वो हमारी फ्लोर होता है, पॉलिसी रेट मिड में होता है बैलेंस करके, और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट होता है उसका सीलिंग, और जो बैंक रेट होता है वो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट से अलाइन होता है, उसके बराबर का होता है। अब बैंक रेट और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट होते क्या है वो हम देखेंगे, ठीक है। तो बैंक रेट तो होता है rate charged by central bank या RBI to lend funds to bank for long term duration, ठीक है, ये होता है बैंक रेट। अब आरबीआई बैंक्स को जिस रेट पे पैसा देगा तो ऑब्वियसली बैंक्स प्रॉफिट कमाने के लिए आप लोगों को जो लोन देंगे, आप लोगों को जो पैसा देंगे वो उससे ज्यादा पे ही देंगे, तो हमेशा बैंक रेट से ज्यादा पे ही आपको लोन मिलता है, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब main liquidity adjustment to management tool भी एक चीज होती है, ठीक है, वो बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बीच की होती है। 14 डे टर्म रेपो रेट होता है, रिवर्स रेपो या रेपो। रेपो आपको पता ही है कि आरबीआई जब बैंक्स को देगा, रिवर्स रेपो जब आरबीआई बैंक से लेगा, तो ये ऑक्शन होता है। ऑक्शन इसमें वेरिएबल रेट्स, रेट्स जो है वेरिएबल करते हैं क्योंकि इसमें ऑक्शन होता है, ये डिपेंड करता है, एक आपको विंडो दे दी जाती है कि भाई यहाँ से यहाँ तक का रेट है, तो वो जिस पे भी सौदा बैठता है वो चीज़ हो जाती है, बट वो अभी हमें नहीं देखना। अब हम मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी देखेंगे। Banks can borrow from RBI in an emergency situation. तो ऑब्वियसली जब आप किसी से इमरजेंसी सिचुएशन में पैसा लोगे तो वो तो ज्यादा होगा ही, इसीलिए मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो होता है वो सीलिंग होता है, उसका रेट होता है 6.5, सबसे ज्यादा उसी का होता है। Banks can borrow additional amount of overnight money from RBI with a penal rate of interest. वो penal rate of interest 0.25% का होता है, जो कि रेपो रेट से 0.25% ज्यादा था। MSF provide safety valve against unanticipated liquidity shocks. अब एकदम से बैंक के पास मनी क्रंच आ गया, कुछ भी चीज हो गई, लिक्विडिटी का कोई भी पंगा हो गया, कोई भी प्रॉब्लम हो गई, तो एमएसएफ पे वो पैसे उठा लेगा आरबीआई से, ठीक है। Bank rate is align to RBI, तो ये मैंने आपको बताया ही था। उसके बाद हम आगे आएंगे इन दो इंस्ट्रूमेंट्स पे, कैश रिजर्व रेशियो और स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। तो कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है? Average daily balance in rupee terms that a bank is required to maintain with the RBI. तो एक सेफ्टी मेजर के तहत जितने भी बैंक्स होंगे वो आरबीआई के साथ इतना पैसा पार्क रखेंगे कि भाई कभी भी जरूरत पड़ सकती है, और एक ये सेफ्टी मेजर भी होता है, एक आप कह सकते हो सॉल्वेंसी मेजर भी होता है। तो net demand and time liabilities जो होती है उसका एक पर्टिकुलर परसेंट होता है, वो हम देखेंगे अभी क्या है। तो and net demand and time liabilities क्या होती हैं? बैंक की लाइबिलिटीज क्या होंगी? बैंक की लाइबिलिटीज होती हैं जो पैसा आप बैंक में डिपॉजिट कराते हो, सेविंग्स बैंक अकाउंट या फिर करंट बैंक अकाउंट हो गया आपका, और आपका जी फिक्स्ड डिपॉजिट्स हो गए, रिकरिंग डिपॉजिट्स हो गए। तो डिमांड जो हो गया, डिमांड लाइबिलिटीज हो जाती हैं आपके savings bank account, savings account हो गया, करंट अकाउंट हो गए। और टाइम लाइबिलिटीज होती हैं आपकी फिक्स्ड डिपॉजिट्स, रिकरिंग डिपॉजिट्स, जो कि पर्टिकुलर टाइम के लिए होती हैं। ये आपको याद रखनी है कि डिमांड लाइबिलिटी क्या होती है, टाइम लाइबिलिटी क्या होती है। RBI decides and modify CRR from time to time. Economic situation के तहत अगर उसे इजी मनी करना होता है, ठीक है, पैसे इकोनॉमी को बढ़ाना होता है, पैसे को सस्ता करना होता है, लोन्स वगैरह को, तो वो सीआरआर को क्या करेगा, वो सीआरआर को कम कर देगा कि भाई मेरे पे, मेरे साथ आप कम पैसा रखो और बाकी जो बचा हुआ जो पैसा है उसे आप लोन देने में लगाओ। तो बैंक्स भी इजिली दे सकते हैं। Banks don't earn any interest on CRR deposit. ये आपको याद रखना है कि सीआरआर डिपॉजिट पर कोई बैंक्स को आ, वो नहीं मिलता, इंटरेस्ट नहीं मिलता, ये एक ऑब्लिगेशन है बैंक्स के लिए। फिर एसएलआर, स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो भी एक ऐसी चीज है कि share of NDTL, net demand and time liability that a bank is required to maintain in safe and liquid asset such as cash and gold. इसमें सिर्फ कैश होता है और यहाँ पे कैश और गोल्ड में आप रख सकते हो। और इसमें क्या है कि banks will earn interest under SLR. अब हम फिर से इस पे आ जाते हैं, रिजर्व रेशियो जो अभी जो चल रहा है वो सीआरआर चल रहा है भाई हमारा 4.5% और एसएलआर चल रहा है 18%। तो ये आपको याद रखने हैं, जो, जो भी करंट रेशियोज हैं वो आपको याद रखने हैं, क्वेश्चन आ सकता है। सीआरआर 4.5 है, एसएलआर 18 है, पॉलिसी रेपो रेट 6.25 है, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी क्या है, तो ये आपके इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद क्वालिटेटिव टूल्स क्या होते हैं। क्वालिटेटिव टूल्स मोस्टली जो पब्लिक होती है, बैंक्स उनके साथ ये टूल्स को यूज करते हैं कि मार्जिन रिक्वायरमेंट, सपोज आप कार लोन लेने गए तो बैंक आपसे कहेगा कि सपोज आपकी, आपको 10 लाख रुपए की कार लेनी है, उस पर आपको 8 लाख रुपए का लोन चाहिए, 2 लाख आप अपने पास से कैश दोगे, तो बैंक कहेगा कि मैं आपको 5 लाख का ही लोन दे सकता हूँ, 3 लाख रुपए और आप अपने पास से डाल दो, जो आपको लोन चाहिए मैं आपको उतना ही लोन दूँगा, सॉरी उसका मैं आपको इतना ही परसेंट लोन दूँगा, 5 लाख में आपको दे दूँगा। अगर बैंक को कम लोन देना होगा, आरबीआई से डायरेक्टिव होगा कि भाई मनी सप्लाई को टाइटन करना है, ज्यादा लोन देना नहीं है। और अगर मनी सप्लाई को इजी करना है तो वो कहेगा कि 8 लाख का क्यों ले रहे हो आप, 10 ही लाख का लोन ले लो मेरे से, ठीक है, मैं आपको कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दूँगा। फिर कंज्यूमर क्रेडिट रिक्वायरमेंट्स, कई नए नए रूल्स निकाल देते हैं, ये भी एक चीज़ होती है कि भाई जिससे लोन्स को कम या ज़्यादा किया जा सके, मोरल परसुएशन, तो ये आप पढ़ सकते हो, ठीक है। ये आपके क्वालिटेटिव टूल्स होते हैं, जस्ट आपको पता होना चाहिए कि क्वालिटेटिव टूल्स होते क्या है। इसके बाद हम money markets पे आएँगे, ये भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। Money market is a segment of the financial market where borrowing and lending of short term funds to take place, ठीक है। तो वो तो लॉन्ग टर्म फंड्स भी हो गए। अब मनी मार्केट है आपका शॉर्ट टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म मतलब 1 day to 1 year, okay.
In India this market is regulated by RBI, ये भी आरबीआई <clears throat> इसे भी रेगुलेट करता है। Transactions are large in amount and high in volume, तो इसमें पब्लिक का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। बड़े बड़े जो प्लेयर्स होते हैं, बैंक्स हो गए, आरबीआई हो गई, गवर्नमेंट हो गई, और आपके बड़े बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए या कॉर्पोरेट्स हो गए, उनमें ही ये मनी मार्केट रहता है, क्योंकि बहुत बड़े बड़े ट्रांजैक्शन इसमें होते हैं, dominated by small number of large players. Objectives क्या होते हैं? To cater the requirements of borrowers for short term funds and to provide liquidity to lenders of these funds. अब जो हम इससे पहले जो पढ़ रहे थे उसमें भी आरबीआई शॉर्ट टर्म बेसिस पे भी देता था, लॉन्ग टर्म बेसिस पे भी देता था, बट वो मॉनेटरी पॉलिसी हो गई। अब ये एक ऑल्टरनेटिव अरेंजमेंट है, मनी मार्केट है एक तरीके का, आप कह सकते हो जैसे स्टॉक मार्केट्स होते हैं उसी तरीके का ही मनी मार्केट ये चीज़ होती है जिसमें आप पैसे ले सकते हो या दे सकते हो। ऑब्वियसली हर चीज़ इसमें आपको एक इंटरेस्ट के साथ ही मिलेगी। Okay, to provide parking place for temporary surplus funds, अगर आपके पास सरप्लस फंड्स है तो भाई आप आरबीआई को दे सकते हो या आप किसी और इंस्टीट्यूशन को दे सकते हो, आपको उस पर इंटरेस्ट मिलेगा। To provide liquid facility of overcome short term deficits, किसी के पास ज़्यादा है किसी के पास कम है तो बैलेंस करने के लिए ज़्यादा वाला कम वाले को दे देगा। To enable the RBI to influence regulate liquidity in the company, तो ये आरबीआई के लिए एक और तरीका है लिक्विडिटी को रेगुलेट करने का। पार्टिसिपेंट्स कौन होते हैं? एक तो आरबीआई खुद हो गया, फिर बड़े बड़े जो कॉमर्शियल बैंक्स हो गए, जितने अदर शेड्यूल्ड बैंक, तो जितने भी बैंक्स होते हैं, सपोज करो एसबीआई और आपके बड़े बड़े हमारे पब्लिक बैंक्स हो गए, प्राइवेट बैंक्स हो गए, HDFC, ICICI, federal bank, उसके बाद सिटी बैंक, एचएसबीसी, जितने बाहर के बैंक हैं, जितने हमारे रीजनल रूरल बैंक्स हैं, कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, ये सब इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। कोऑपरेटिव बैंक छोटे प्लेयर्स होते हैं बट अब इसमें पार्टिसिपेट करने लगे। फॉरेन बैंक्स हो गए, एलआईसी, जीआईसी वगैरह हो गए, और इंश्योरेंस कंपनीज हो गई इनके अलावा, ठीक है। और सेंट्रल बैंक, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट वगैरह जो है यहाँ इसी तरीके से पैसा लेती भी है अपने बजट को फंड करने के लिए कई बार। In Indian money market main borrowers कौन होते हैं? Central government, state government, local bodies वगैरह जो होती हैं, म्यूनसिपैलिटीज, और बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं, कई बार बैंक्स भी होते हैं। कॉल मनी मार्केट सबसे इंपॉर्टेंट होता है, सबसे कॉमन जरिया भी होता है, the most important component of organised money market. Organised money market क्या होता है? जिसे आरबीआई रेगुलेट करता है, जो अभी तक हमने पढ़ा। इसका अनऑर्गेनाइज्ड भी होता है, ठीक है, तो बड़े सारे क्या होते हैं, कुछ डीलर्स वगैरह होते हैं, ये सब होते हैं, तो वो आरबीआई के परव्यू में नहीं आता और वो अनऑर्गेनाइज होता है, उसमें आरबीआई की कोई गारंटी नहीं होती, बट चलता है वो हमारे देश में। It deals in call loans और call money granted for one day. Since the participants in the call money market are mostly banks, it is also called interbank call money market. तो ये बैंक्स के बीच का ही बेसिकली होता है, जब किसी बैंक के पास लिक्विडिटी क्रंच हो गया तो एक में एक दिन के लिए ले लिया पैसा दूसरे बैंक से, तो इस तरीके से चलता रहता है ये, ठीक है। फिर हमारे ट्रेजरी बिल्स होते हैं, treasury bills deals in treasury bills, treasury bill market which is short term, या तो 91 डेज, 182 डेज या 364 days liability for government of India. तो सर कई बार क्या होती है कि सरकार ये ट्रेजरी बिल्स इशू कर देती है कि बैंक्स को उन्हें ट्रेजरी बिल्स दे देती है और उनसे पैसा ले लेती है ये। These bills are issued to meet the short term financial requirement of the government, जब गवर्नमेंट को पैसा चाहिए होता है। A portion of treasury bills is converted into long term bonds to meet long term demands of the government. तो कई बार क्या होता है, ट्रेजरी बिल्स को लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स में भी कर देती है जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती है। Treasury bills are zero coupon securities, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, जीरो कूपन सिक्योरिटीज। वाई? क्योंकि ये कोई इंटरेस्ट पे नहीं करते, लेकिन होता क्या है कि they are issued at a discount and redeemed at the face value at maturity. Suppose करो कि सरकार ने किसी बैंक से, एचडीएफसी बैंक से ट्रेजरी बिल इशू करके पैसे लिया, उस ट्रेजरी बिल की जो फेस वैल्यू है सौ रुपए, ठीक है। सरकार क्या करेगी कि सरकार ये कहेगी कि भाई हम तो आपसे ये नाइन्टी थ्री रुपीज में आज ले रहे हैं सेवन परसेंट के डिस्काउंट पे, और जब आपको वापस करेंगे हम सौ रुपये वापस करेंगे, तो इंटरेस्ट नहीं देंगे, हम डिस्काउंट पे लेंगे, ठीक है। कैश मैनेजमेंट बिल्स होते हैं, टू थाउजेंड टेन में गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस करे थे ये, तो ये भी एक तरीका होता है, ओके। इसका बस आपको कैश मैनेजमेंट बिल्स की जो डेफिनेशन है वो याद रख लीजिए। फिर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं लॉन्ग टर्म के लिए, tradable instrument issued by central government और state government, it acknowledges the government's debt, debt obligation. Such securities are short term. Treasury bills भी इनमें आ गए क्योंकि गवर्नमेंट ही इशू करती है तो वो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ही हो गई, ठीक है। और डेटेड सिक्योरिटीज होती हैं जो कि लॉन्ग टर्म होती है, वन ईयर से ज्यादा। ट्रेजरी बिल्स होते हैं वन ईयर से कम। आपने देखा होगा जो मैक्सिमम uh, जो टाइम पीरियड था वो one eighty two three sixty four था, ठीक है। इन्हें गिल्ट एज इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं। वाई गिल्ट एज इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं? क्योंकि ये मोस्ट सेफेस्ट आपके इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, सेफेस्ट वो होता है आपका इन्वेस्टमेंट, कि कभी भी डिफॉल्ट नहीं करेंगे क्योंकि सरकार ही ले रही है। अगर ये डिफॉल्ट कर गए मतलब सरकार गिर गई, देश की इकोनॉमी खत्म हो गई है, तो ये कभी डिफॉल्ट नहीं करते हैं, इसलिए इन्हें गिल्ट एज कहते हैं। Dated G secs are security which carry a fixed और floating coupon rate which is paid in the face value. तो जो डेटेड से जी सेक्स होती हैं जो एक साल से ज्यादा के होते हैं उन पे सरकार इंटरेस्ट अपने देती है। फिर इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड्स होते हैं wherein both coupon flows and principal amounts are protected against inflation, की भाई इन्फ्लेशन अगर बढ़ रहा है तो उस हिसाब से जो इश्यूअर है उसे दिया जाएगा, ये जो जिससे पैसा लिया जा रहा है उसे इन्फ्लेशन के हिसाब से ही पैसा वापस किया जाएगा। फिर जो पब्लिक डेट ऑफिस होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, वो इसकी रजिस्ट्री होती है। ये आपको याद रखना है कि जो आरबीआई में एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट है वो क्या है, वो पब्लिक डेट ऑफिस, ठीक है। सोवरिन गोल्ड बॉन्ड्स होते हैं, unique instrument, prices of which is link to commodity price such as gold, तो ये सोवरिन गोल्ड बॉन्ड्स होते हैं। तो ये तरीके होते हैं सरकार के जिससे लिक्विडिटी भी आपकी बच, लिक्विडिटी को भी कंट्रोल किया जाता है, सरकार अपने जो इंफ्रास्ट्रक्चर की जो काम करती है इतने सारे उन्हें फंड भी करती है। अब हम आते हैं मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी पे, जो ये रेपो रेट और ये सब चीज़ें डिसाइड करते हैं। ये हर तीन महीने चार महीने में, जो भी चार महीने तीन महीने में मिलते हैं, चार बार मिलते हैं एक साल में।
आरबीआई एक्ट के थ्रू ये आई थी और पॉलिसी इंटरेस्ट रेट को ये डिसाइड करते हैं, ठीक है। इसमें आरबीआई गवर्नर, डेप्यूटी गवर्नर वगैरह ये सब होते हैं। इन्फ्लेशन टारगेटिंग इनका मेन काम होता है। आरबीआई गवर्नर में पता ही है शक्तिकांत दास हैं और ये डेप्यूटी गवर्नर्स हैं। कई बार पूछ लिया जाता है डेप्यूटी गवर्नर के बारे में। टोटल तीन थे, अब ये चार हो गए हैं, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ ही सकते हो। Established on first April 1935 through Reserve Bank of India Act 1934। Nationalise पहले बना था तब ये प्राइवेट था, नेशनलाइज किया गया इसे 1949 में। तो ये दो डेट्स इंपॉर्टेंट है, नाइनटीन दो ईयर्स बेसिकली 1935 और 1949। ऑल्सो कॉल्ड बैंकर्स बैंक, जितने भी बैंक्स हैं उनके लिए ये बैंक है क्योंकि बैंक्स इनसे ही पैसा लेते हैं या इन्हें देते हैं इंटरेस्ट पे। RBI is a lending member of Alliance of Financial Inclusion, headquarters Mumbai में इसके हैं। कमिटी एक बनाई थी कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी, जस्ट आप ये नाम याद रख लेना इसका कि एस एस तारापोर जी की ये कमेटी थी। फंक्शंस आप पढ़ सकते हो आरबीआई के, मोस्टली तो हमें पता ही है क्या क्या होते हैं। सुपरविजन करते हैं पूरा फाइनेंशियल सेक्टर का, बैंकिंग सेक्टर का, money markets का। फिर बैंकिंग ऑम्बड्समैन स्कीम भी निकाली थी, ठीक है। Payment and settlement systems, act as a banker to government भी इनसे बेसिकली इनके थ्रू ही, आरबीआई के थ्रू गवर्नमेंट जी सेक्स वगैरह जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती है उन्हें इशू करती है, तो आरबीआई उनका बैंक होता है गवर्नमेंट के लिए भी। करेंसी इशू करता है, डिटेक्शन ऑफ फेक करेंसी, और भी जो नए नए फंक्शंस हैं। मॉनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क होता है कि भाई जो रेपो रेट है उसे डिसाइड करते हैं इन्फ्लेशन के हिसाब से। और इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी ये इंपॉर्टेंट है, ये आप पढ़ सकते हो कि एक्सपेंशनरी मतलब increasing money supply, contractionary contract करना, decreasing money supply, hawkish, hawk जो बर्ड होता है उससे decreasing money supply, dovish increasing money supply, ठीक है। ये चार टर्म्स आप याद कर सकते हो। इसके बाद हम लास्ट जो हमारा लेक्चर अभी इसमें बचेगा उसके बारे में हम इन्फ्लेशन वगैरह के बारे में और चीज़ों के बारे में नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारा मेजर पोर्शन हमारा जो Financial Awareness का स्टैटिक पोर्शन का है वो कवर अब हो चुका है, इन्फ्लेशन के साथ वो हो जाएगा, ठीक है। तो all the very best, thank you.